जो लोग student है, जो लोग college में जाते हैं और जिनका budget कम है, टाइट है, उनके लिए ये protein बहुत ही अच्छा protein मैं कहूंगा, बहुत ही effective protein है What's up guys, welcome back with another video, दो दोस्तों आज की video होगी हमारी as it is protein के बारे में और ये protein supplement इतना cheap है, तो क्या ये effective है या नहीं है, तो सारे questions आपके जो थे, मैं इस video के अंदर आपके answer करने वाला हूं तो as it is protein, इंडिया के अंदर बहुत ही growing और popular brand बन चुका है, जो की बहुत ज़्यादा purchase किया जा रहा है लोगों के दोवारा और वो ये बार-बार में ये चीज़ पूछ रहे हैं कि क्या हमें ये protein supplement लेना चाहिए, क्या ये worth of money है, क्योंकि ये बहुत सस्ता है और इसके अंदर जो protein आपको quality मिल रही है, वो बहुत ही अच्छी मिल रही है, तो ये ही questions रहते हैं आप लगों के, तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, कोई भी आप protein supplement जब raw whey protein खरीते हैं, तो उसके अंदर चार चीज़े देखना बहुत ज़रूरी होता है पहला होता है हमारा taste, दूसरा mixability, तीसरा उसका price कितना है, और चोथा आता है उसका absorption कैसा है, वो अची तरीकी से digest हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो इस protein को मैं अभी एक हफते से use कर रहा हूँ, और मैं इसका एक scoop रोज, morning में use कर रहा हूँ, तो ज़्यादा दर जो raw whey protein हो नहीं हो रही, अची तरीके से digest हो रहा है, easily digest हो रहा है, और बहुत सारे लोग मैं नहीं देखे हैं कि raw whey protein, मतलब digest नहीं होते ही, वो पता नहीं कहां से ये myth मना दिया है, हमारी body, घी, दूद, पनीर, कुछ भी अगर आप खाएंगे ना, अगर आप पत्थर भी खाएंगे कि वो मैं अभी आपको live test करके दिखाऊंगा, किसका taste और mixability कैसा है, उसके बाद हम बात करते हैं इसके price की, तो दोस्तों ये जो protein है, as it is का, ये 1200 रुपे का आपको market में available हो जाता है, अब 1200 रुपे में आपको 1 kg raw whey protein मिल रहा है, जो कि बहुत महंगा नहीं है, क्योंकि ये बहुत एक अच्छा brand है, और जो ये अपना supplement है, जो ये protein है, ये USA से मंगवाते हैं, सिधा USA made way लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा आपको यहाँ पे, तो जो इनका raw material आता है, protein आता है raw, वो ये सिधा USA glambia से import करवाते हैं, और आपको इस packet के अंदर देते हैं, तो as it is इस scoop 30 gram का है, और आपको इसके अंदर total serving मिलेंगी, एक kg के अंदर 33, यानि कि 33 serving मिलेंगी, अगर आप beginner है, अगर आप student है, तो एक, अगर इस scoop भी ले रहें, तो भी ये protein आपका 33 दिन चल जाएगा, तो कोई issue वाली बात नहीं है, एक protein अगर आपको बज़ेद थोड़ा लूसीन और वेलिन तीनो ही इसके अंदर अवेलिबल है, जो कि आपके muscle growth के लिए बहुत ही ज्यादा important है, इसलिए आपको लूसीन बहुत ज़रूरी है, जो इसके अंदर अच्छी quantity में available है, 2.6 gram के असपास है, उसके साथ में इसके अंदर जो भी सारे BC double S होते, non essential amino acid, जो important हमारी muscle growth के लिए वो भी इसके अंदर अवेलिबल है, जैसे कि आप जानते हैं कि market के अंदर बहुत अच्छे अच्छे ब्रेटो ब्रेंड के supplement अवेलिबल है, और वो काफी महेंगे आते हैं, जैसे कि आप कौन हो गया, muscle tech हो गया, तो ये भी जो अपना raw material है, वहीं से import करव आते हैं, जहां से सारी बड़ी कंपनिया, top brands मंगवाते हैं, तो इसलिए आपको quality में कोई भी compromise नहीं कर रही है, as it is, आपको एक अच्छा raw whey protein प्रोवाइड कर रही है, और इसके results बहुत अच्छे हैं, क्योंकि अभी मैं इसको एक हफते से use कर रहा हूं, इसका एक कीन हो, तो मैं जब heavy weight लगाता हूं, तो मुझे अपने जो एक से जो दो रहप है, वो मेरे बढ़ गए हैं पहले से, जो मैं heavy weight लगाता था, उसके जो भी heavy weight लगा रहा हूं, उसके एक से दो रहप बढ़ रहे हैं, तो यहां मेरी strength काफी ज़्यादा increase हुई है इससे, तो जै को सोचनी की जूरत नहीं है, अभी मैं खुद इस्तमाल कर रहा हूं, इसलिए आपको recommend कर रहा हूं, तो यहां मैं इसको use कर चुका हूं, और इसके results अच्छे हैं, definitely आपको muscle growth में काफी help करेंगे, अगर आप इसका दो scoop लेना चाहते हैं, तो आप एक morning में लेंगे, और एक after workout, जब post workout के अंदर, आप पानी के अंदर लेंगे, तो यह आपको काफी ज़्यादा help करेगा, आपकी recovery में, muscle recovery, तो अगर आप इस protein supplement को खरीना चाहते हो, तो मेरे description box में जाए, वहाँ पे आपको as it is का link मिल जाएगा, आपको amazon पे जागे, आप direct इसको purchase कर सकते हैं, और आप flip card पे भी इसको purchase कर सकते हैं, तो आपको buying link description box में जाएगे, तो चलिए अब taste करके बताते हैं, इसके taste and mixability कैसा है, तो दोस्तों, मैं आपको बताऊँगा, इसकी mixability और taste के बारे में, क्योंकि वह बहुत important matter गरता है, mixability, आपका protein अच्छे से mix होना बहुत ज़रूरी है, तो mix 100 ml के आसपास पानी लिया है, जाधा आपको पानी लेना नहीं है, और मैं इसको दस सेकंड तक शेक करूँगा, दस सेकंड में easily जो कोई भी अच्छा जो प्रोटीन होता है, ब्रेंड़ प्रोटीन होता है, आपका easily mix हो जाता है, तो दस सेकंड आप शेक करें, दस सेकंड के अच्छी तरीके से शेक हो गया, और मैंने आपको अच्छी तरीके से दिखा भी दिया है, और एक चीज़ और बताना जाओंगा, आपको मेरी बोड़ी जो है, लेक्न जो डेरी प्रोटीन होता है, उसको डाइजस्ट नहीं कर पाता हूँ, लेकिन रोव प्रोटीन जो होते हैं, ऐसे लोगों काफी दिक्कत करते हैं, लेकिन मुझे easily digest हो जाता है, जोस्तों मैं आपको पी के भी दिखा देता हूँ, टेस्ट अकि अगर हम बात करें, तो टेस्ट इसके अंदर कुछ होता नहीं है, जो रोवे प्रोटीन होते हैं, लगबख सब के एक जैसी टेस्ट ह होते हैं, जो ड्राइ पाउडर होता है, दूद का, जो हम बच्पन में कभी छोटे में अगर आपने यूज किया हो, तो सेम वैसा टेस्ट आता है, लेकिन हमें बाडी बनाने से मतलब है, हम टेस्ट के चकर में ना जा के अगर बाडी के ओपर ध्यान देंगे, और बारा सु अगर अच्छी कालेटी आपने प्रोटेन मिल रहा है, तो टेस्ट के बारे में नहीं सोचना चीए, जो लोग स्टूडेंट है, कॉलेज में है, जो लोगों का बजट है, वो इस प्रोटीन को बेजिजग इस्तमाल कर सकते हैं, जो यह बहुत अच्छा प्रोटीन है, उन ल टाइट है उनके लिए ये प्रोटीन बहुत ही अच्छा प्रोटीन मैं कहूंगा बहुत ही एफेक्टिव प्रोटीन है तो आपको अगर ये वीडियो अच्छी लोगी तो प्लीज लाइक शेर ज़रू करें और डिस्क्रिप्शन में जाके आप चेक कर सकते हैं वहाँ पे इस